अलो फ्रेंज्स नमस्कार आप सबका सौगत है मेरे चैनल पर आज हम बनाएंगे वारस से बचने के लिए एक काड़ा जो कि हमारे घरों के सावानों से इजली तयार हो जाता है इसे पीने से इमिल सिस्टम हमारा इस्टों होता है तो चलिए इसके लिए हमने लिया है मैंने छ और अगर आपको पते नहीं मिले हो इस टाइम में तो आप ये तुलसी का रस ले सकते हैं ये पते हैं तुलसी के रस ये मेडिकल पर मिल जाएगा आपको इजली मिल जाता है और ये लिया हुआ है तेज पता एक तेज पता लिया हुआ है एक इंच दाल चिनी का टुकड़ा तीन अध्रक के पीस है इसके एक एक इंच के हमने इसको छीरी के कट कर लिया था पांस ये लॉंग है और हाप चम्मत छोटी ये हल्दी पौडर है काली मिर्च लिए हुई है 20-25 है काली मिर्च और ये गुड लिया हुआ है ये आप अगर गुड नहीं मिले आपके पास तो आ 15-3000 है पानी पोगने में होगा है सबसे पहले पानी पानी के बाल रहा हुआ है और इस नोहीं ए मुड लाए मिल आपक काली मिलच और हम इसको व्वय कर लूँद कर लेंगे सबसे पहले मिले हैया हुआ है अगर ये लिए झालाऊ और ये ₑजरा की कर दोड़ कर लेंगे ये इस सारी इस तरह से तोड़ाँ लेंगे撬से एक ये लरेंगे किसी चीज पर एक लतेघे तरह से जल से दूड़ाँ झालकर जुटाय समाराँ लोगे किशने म wonder ये टमी आ उटमी क्यों समें लख दू पहर मुस्ता है यह गलो की देंडिया यह डाल देंगे, स्टिक, केज पत्ता, तुलसी के पत्ते, और यह गुड़ भी डाल देंगे, यह क्रस्करी होगी दालचीनी, और काली में शिय भी डाल देंगे, और यह अर्क है, यह आप दो ग्लास जब आप बनाए तो एक ग्लास रह जाए, जब एक ग्लास रह जाएगा, तब इसमें दस, आप यह ऐसी दस मून डालने, इसको बाइल करने की ज़रूत नहीं है, बुरा काड़ा बन जाए तब ही डालें इसको, और यह गुड़ भी डालन अब इसको अच्छे से पकालेंगे, जब आदा लीटर पानी रह जाएगा, तब इसको थंडा करके, एक लीटर से आदा लीटर पानी रह गया है, यह काड़ा, तो चलिए गैस बंद कर देतने हैं, थंडा करके सब करके दिखाएंगे, जिलो का काड़ा तयार है, इसे हमने इसके फायदे बहुत है, खासी बुखार जुकां को ठीक कर देता है, और को रुखार इसके भी यही लक्षण है, तो आप इसे डेली पीए, एक से दो बार पीलें दिन में, इतना ही बहुत है, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक, शेयर, सस्क्राइ करें, जादा जादा सेयर करें मेरी वीडियो को, तैंक यू,